आज हम टेंथ क्लास के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं Carbon it's compounds के Carbon it's Compound चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक। और दो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसमें से एक को हम कहते हैं Ethanol और दूसरे का नाम है विनेगर और एसिटिक एसिड। Ethanol का फॉर्मूला C two H five O H होता है। इसको, इसका जनरल नेम है इथाइल अल्कोहल और आईयूपीक नेम है OH की वजह से Ethanol. दूसरा इंपॉर्टेंट मेंबर है एसिटिक और एथेनॉइक एसिड। एथेनॉइक एसिड इसका आईयूपीक नेम है क्योंकि इसमें एसिड ग्रुप लगा हुआ है। ओके, अब हम चलते हैं इनका प्रिपरेशन कैसे करते हैं। तो Ethanol को बनाने के लिए हम ग्लूकोज या स्टार्च को मैं ईस्ट डाल देते हैं। ईस्ट डालने से इनके अंदर से दो एंजाइम्स या तीन एंजाइम्स निकलते हैं, जाइमेज और इन्वर्टेज, जो इसको ग्लूकोज, ग्लूकोज और स्टार्च को Ethanol में कन्वर्ट कर सक, कर देते हैं। और इसका बहुत ही जनरल एग्जाम्पल है, अगर हम घर में आटे को रख दें तो आटा एक दो दिन के बाद सड़ जाता है और सड़ जाता है और उसमें से छेद छेद हो जाते हैं, जिससे हम डबल रोटी बना लेते हैं। वो क्यों बनते हैं? क्योंकि ग्लूकोज के सड़ने से हमें एक तो मिलता है Ethanol, एक तो मिलता है हमें Ethanol और दूसरा मिलता है प्लस सी ओ टू, ठीक है ना। तो जब सी ओ टू उसमें से एस्केप करती है तो डबल रोटी छेद पोरस हो जाती है, मुलायम हो जाती है। तो बच्चों ब्रेड में भी अल्कोहल होता है, कितने परसेंट? तीन से चार परसेंट। अगर हम उसको बढ़ा दें तो आठ परसेंट पे बियर बन जाती है। अब एसिटिक एसिड कैसे बनाते हैं? जब हम इस Ethanol को फर्दर, फर्दर ऑक्सीडाइज और कर दें, मतलब लगातार ऑक्सीडेशन करते रहें, तो Ethanol को, Ethanol को एसिडिक के M N O four, acidic के M N O four convert कर देता है किसमें? एसिटिक एसिड में। कैसे करता है मैं आपको दिखाता हूँ। ये सी एच थ्री और ये C H two, C H two और ये हमारा ओ एच, ठीक है ना। तो जो एसिडिक के एम एन ओ फोर करता है तो आप देख सकते हैं वो इस ग्रुप को C H two O H group को कन्वर्ट कर देगा बच्चों किसमें? एसिड में। तो जब ये वाला ग्रुप इस एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा तो हमको Compound मिल जाएगा बच्चों, क्या हमको Compound मिल जाएगा? एथेनॉइक एसिड, ठीक है ना। और इसके आठ से दस परसेंट या फिर मैंने देखा है कि टे-, टेंथ क्लास में इसका कॉन्सेंट्रेशन पाँच परसेंट भी दिया हुआ है। तो पाँच परसेंट जब ये होगा तो अब हम इसको विनेगर कह देंगे। विनेगर का मतलब है सिरका, और जिसको हम चाउमीन बनाने में, जिसको हम चाउमीन बनाने में यूज करते हैं। ओके, तो हम देखेंगे अब इन दोनों की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज।
अल्कोहल की फिजिकल प्रॉपर्टीज में हम देखते हैं इसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत लो होता है और बॉइलिंग पॉइंट केल्विन में 156, ठीक है ना, और बॉइलिंग पॉइंट लो होता है 351 और मेल्टिंग पॉइंट होता है 156। अगर हम सेंटीग्रेड में देखें तो Ethanol का बॉइलिंग पॉइंट होता है 78.30, जबकि ये भी लिक्विड पॉइंट है और इसका ये भी लिक्विड होता है, लेकिन इसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट Ethanol के कंपैरिजन में ज़्यादा होता है। अब इसका बर्निंग टेस्ट होता है, अगर हम इसको मुंह में लगा लें तो मुंह में हल्की सी जलन होती है और इसका टेस्ट खट्टा होता है, तीखा, जैसा चाउमीन में होता है। इसमें से एक करेक्टरिस्टिक स्मेल आती है और इसमें से पंजेंट स्मेल आती है सिरके जैसी। आपको रसोई में सिरका मिल जाएगा, आप उसको सूंघ कर देख सकते हैं। अब हम चलते हैं इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज की तरफ। अल्कोहल न्यूट्रल नेचर का होता है, इसका मतलब जब हम इसको ब्लू लिटमस पे या रेड लिटमस पे डालेंगे तो कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। जबकि एसिटिक एसिड और एथेनॉइक एसिड एसिडिक नेचर का होता है और जो एसिड होते हैं जो एसिड होते हैं वो ब्लू लिटमस पेपर को रेड लिटमस पेपर में बदल देते हैं, ठीक है ना। अब हम चलते हैं एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन। जब हम Ethanol की रिएक्शन Na2CO3 या NaH sodium bicarbonate के साथ में कराते हैं तो Ethanol इन दोनों से ही रिएक्ट नहीं करता है। Ethanol इन दोनों से ही रिएक्ट नहीं करता है, लेकिन आप देख सकते हैं acetic acid NaOH sodium bicarbonate दोनों से ही रिएक्ट करता है और रिएक्ट करने से इसमें से ये H हटकर एक Na लग जाता है और प्लस CO2 की इफरवेसेंस निकलती है। तो जब हम एथेनॉइक एसिड की रिएक्शन Na2CO3 या NaHCO3 से कराते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट से, तो CO2 की ब्रिक इफरवेसेंस निकलती है। हम चलते हैं अल्कोहल और एसिड की नेक्स्ट रिएक्शन के लिए। ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है और इस प्रॉपर्टीज से हम दोनों में डिफरेंस कर सकते हैं। जब हम Ethanol की रिएक्शन सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में करते हैं तो कोई भी रिएक्शन नहीं होती है, लेकिन जब हम एसिड की रिएक्शन करते हैं तो ये तो एसिड होता है, ठीक है ना, और ये बेसिक होता है, तो एसिड बेस मिलकर सॉल्ट बना लेते हैं और इसमें CO2 की एफर्वेसेंस निकलती है। कैसे निकलता है बच्चों? ये वाला H Na से रिप्लेस हो जाता है, ठीक है ना। तो ये तो हो जाएगा Na और ये हो जाएगा H2CO3, और H2CO3 के डिकम्पोजिशन से हमको CO2 और H2O के एफर्वेसेंस मिलती है। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन और 10th class के लिए एक ही Carbon इट्स Compound की रिएक्शन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब हम Ethanol और एसिड को कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 के प्रेजेंस में हीट करते हैं तो हमें एस्टर की फ्रूटी स्मेल आती है। बच्चों, कंसंट्रेटेड H2SO4 का काम होता है किसी भी Compound में से वाटर को निकालना, किसी भी Compound में से वाटर को निकालना। तो मैं इस वाले एग्जाम्पल में समझाता हूं कैसे। ये एसिड है तो एसिड का ये H और अल्कोहल का, सॉरी, एसिड का OH और अल्कोहल का ये H आपस में मिलकर H2O निकाल देते। अब आप देख सकते हैं इधर से क्या बचा, इधर से बचा एसिड वाली साइड से CH3CO और हमने जो अल्कोहल में से H निकाला तो H निकालने के बाद क्या बचा, OC2H5, ठीक है ना, और COO बन गया। इसको हम एस्टर कहेंगे और इसमें से एस्टर की फ्रूटी स्मेल आएगी। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और 10th class के बच्चों से हमेशा पूछा ही जाता है। हम चलते हैं नेक्स्ट। जब हम अल्कोहल की रिएक्शन सोडियम से कराते हैं तो सोडियम हमेशा एसिड में से हाइड्रोजन निकाल देता है। तो जब हम इस सोडियम की रिएक्शन कराएंगे तो ये हाइड्रोजन यहाँ से निकल जाएगा और इसकी जगह पर एक Na आ जाएगा। अब एक हाइड्रोजन निकलेगा तो उससे हाफ मोल हाइड्रोजन बन जाएगी। एसिड में भी ऐसा होगा, यही H निकलेगा और इसकी जगह पर एक H Na आ जाएगा और इससे भी हाफ H2 बन जाएगी। मतलब इस रिएक्शन से हम अल्कोहल और एसिड में डिफरेंस नहीं कर सकते हैं। जब हम Ethanol का ऑक्सीडेशन करते हैं तो हमने प्रिपरेशन में देखा था Ethanol का रिएक्शन एसिडिक KMnO4 से कराने पर हमको एसिटिक एसिड मिल जाता है, लेकिन एसिटिक एसिड का ऑक्सीडेशन कराने पर ये CO2 और H2O में कन्वर्ट हो जाता है। तो हम ओवरऑल समरी में देख सकते हैं Ethanol और एसिड की मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन कौन सी है। इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये। इसके साथ हम एसिड और अल्कोहल में डिफरेंस कर सकते हैं। ये कॉमन रिएक्शन है और इससे हम एसिड और अल्कोहल दोनों का ही टेस्ट कर सकते हैं। जब एसिड और Ethanol को हम आपस में मिलाकर गर्म करते हैं तो फ्रूटी स्मेल बनती है, ठीक है ना। जब हम एसिड और Ethanol दोनों की रिएक्शन सोडियम से कराते हैं तो दोनों में ही हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है और जो आग पकड़ लेती है, लेकिन इस रिएक्शन से हम दोनों में डिफरेंस नहीं कर सकते। तो बच्चों अब आपके लिए सिर्फ जो इस समय येलोइश हो रहा है वही बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है कि Ethanol से सोडियम बाइकार्बोनेट रिएक्ट नहीं करेगा, लेकिन एसिड करेगा। एसिड और एस्टर, एसिड और अल्कोहल आपस में मिलकर एस्टर बना देते हैं जिसकी फ्रूटी स्मेल आती है, और Ethanol और एसिड दोनों ही सोडियम से रिएक्ट करके हाइड्रोजन रिलीज करते हैं। हम देख लेते हैं कुछ बोर्ड में आए हुए क्वेश्चन, और पहला क्वेश्चन आया हुआ है कि अगर हम Ethanol को एल्कलाइन के एम एन ओ फोर या एसिडिक के एम एन ओ फोर से ऑक्सीडेशन करें तो क्या बनेगा। तो Ethanol का ऑक्सीडेशन करने पर हमें एसिटिक एसिड मिल जाता है। बोर्ड का आया हुआ दूसरा क्वेश्चन है, जब एसिड और अल्कोहल कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ four की प्रेजेंस में रिएक्ट करते हैं तो एच टू ओ के एलिमिनेशन से हमको एस्टर मिल जाता है। तीसरा बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है कि जब हम Ethanol की रिएक्शन सोडियम से करते हैं तो हमने अभी अभी देखा ये सोडियम इस हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देगा और सोडियम इथॉक्साइड और हाइड्रोजन गैस बन जाएगी, ठीक है ना। तो अब क्वेश्चन कैसे आया था, जब हम एक्स Compound की रिएक्शन सोडियम से करते हैं तो हाइड्रोजन गैस निकलती है, और यही Compound, यही Compound एक्स Compound जब कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ four से रिएक्ट करता है, ठीक है ना, सोडियम से रिएक्ट करता है तो हाइड्रोजन गैस निकलती है, और कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ four के साथ में गर्म करने पर ये हमको एल्कीन या एक अनसैचुरेटेड Compound देता है, क्योंकि देखो ये वाली रिएक्शन एसिड भी दे सकता है और अल्कोहल भी दे सकता है, तो इससे अल्कोहल और एसिड दो आंसर हो सकते हैं। लेकिन जब कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ four की रिएक्शन कराते हैं तो ये बच्चों अभी-अभी आपको बताया है, जिसकी भी रिएक्शन जो भी इससे रिएक्ट करेगा वो उसका पानी निकल जाएगा। तो कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ four क्या करता है, ये वाला तो H ले लेता है OH, और इस सी एच थ्री से एक H लेकर एच टू ओ निकाल देता है। जब एक वैलेंसी Carbon की फ्री हो जाएगी और एक इस Carbon की, तो दोनों आपस में रिएक्ट करके एल्कीन बना देते हैं। पिछले कई सालों से सिर्फ इतना ही आपके एग्जाम में आया है और हर साल डेफिनेट एक क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास, अ, टेंथ क्लास के पेपर में आता है। तो बच्चों आप इसको ढंग से याद कर लो और बोर्ड में 95% या 9.5 सीजीपीए से ज़्यादा नंबर लेके आओ।